Hello friend, welcome back to my channel. तो फ्रेंड तो देखिए यहाँ पर मैं अपनी माँ के बाल को डाई कर रही हूँ। सो फ्रेंड, डाई करने से पहले कुछ बातों कुछ बातों को आप ध्यान में रखिए। सबसे पहले आप बालों को अच्छे तरह से वॉश कर लीजिए और कंघी कर लीजिए। कंघी करने के बाद जिस तरह से मैं कर रही हूँ, कुछ देर के लिए आप इसे सूखने दीजिए। सूखने के बाद फ्रेंड, तब आप बालों पे कोई भी कलर आप अप्लाई कीजिए। तो फ्रेंड, इस वीडियो में मैं आपको कलर भी अप्लाई करके दिखाऊंगी। तो देखिए इस तरह से आपको कलर को अप्लाई करना है। और फ्रेंड एक बात ये भी कि आप फॉरहेड की तरफ यानी कि सर के ऊपर थोड़ा सा कोई भी ऑयल या फिर वैसलीन ज़रूर लगा लिए लगा लीजिएगा। तो देखिए फ्रेंड, इस तरह से आपको भी धीरे धीरे से लगा लेना है। और एक बात का ज़रूर ध्यान रखिएगा, कोई भी अगर आप कलर कर रहे हो तो उसका पैच टेस्ट आप ज़रूर किया कीजिए, यानी कि आपको सूट कर रहा है या नहीं कर रहा है। और फ्रेंड आप पूरे लेंथ के हिसाब से लगाइए। यहाँ पर देखिए मैं लेंथ के हिसाब से लगा रही हूँ, हालांकि इनकी बाल बालों की लंबाई कोई ख़ास नहीं है। और फ्रेंड बाल को डाई करने से पहले बाल को अच्छी तरह से शैम्पू से वॉश ज़रूर कर लीजिएगा। वॉश करने से फ्रेंड ये होता है कि कलर आपका बहुत अच्छी तरह से बालों पे आता है। और फ्रेंड जानकारी की बात ये होनी चाहिए कि जब भी आप कोई कलर कर रहे हो तो आप उसको आँखों से बिल्कुल दूर ही रखा कीजिए, क्योंकि फ्रेंड अगर वो आँखों में चला जाएगा थोड़ी परेशानी हो सकती है। तो इनका बाल फ्रेंड सफ़ेद है, आप देख चुके हो पूरा सफ़ेद है। और डाई करने के बाद फ्रेंड आपको कोई सा भी ऑयल अप्लाई ज़रूर करना चाहिए ताकि बाल की स्मूथनेस बरकरार रहे, ठीक है।